पिछले कुछ दिनों में मैंने पांच ऐसी चीज़ें सीखी जो आपके मेंटल, इमोशनल, फिजिकल और स्पिरिचुअल हेल्थ को ख़राब कर रही है, आपके स्पिरिट को बर्बाद कर रही है, आपको कमज़ोर कर रही है और आपको अंदर अंदर ही अंदर खा रही है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को मिस मत करना। अगर आपने मिस कर दिया तो आप इन पांच चीज़ों को जान नहीं पाओगे और ये चीज़ें धीरे धीरे आपको बर्बाद कर देगी, आपको खा जाएगी, आपको कमज़ोर कर देगी। Welcome back दोस्तों, हंड्रेड डेज कम्युनिकेशन चैलेंज के तेईसवें दिन में आपका स्वागत है। तो ये पांच चीज़ें आपको बर्बाद कर रही है, तो कौन-कौन से है वो पांच चीज़ें, चलिए जानते हैं। नंबर वन, Stress, मतलब कि चिंता करना। You know, आजकल लोगों का फैशन बन गया है Stress लेना। जहाँ भी देखो Stress आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है। लोग Stress लेते हैं अपने पास्ट के बारे में, अपने प्रेजेंट के बारे में, अपने फ्यूचर के बारे में, अपने फैमिली के बारे में, अपने नेबर्स के बारे में, अपने करियर के बारे में। और लोगों के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हो जाती है कि वो लोग Stress तो लेते हैं बट बिना एक्शन के। एक्शन नहीं लेते वो लोग, सिर्फ Stress लेते हैं। ऐसा करने से वो लोग अपने हेल्थ को बर्बाद कर रहे हैं, अपने करियर को बर्बाद कर रहे हैं, अपने मेंटल, इमोशनल, स्पिरिचुअल और फिजिकल हेल्थ को ख़राब कर रहे हैं। You know, stress को भगाने का जो सबसे अच्छा तरीका मैंने अब तक देखा, एक फ्रेज़ मैंने सुना था एक कहानी के ज़रिए, जो इंडियन यूट्यूबर प्रांजल कामरा जो फाइनेंस के रिलेटेड कंटेंट बनाते हैं, तो वो एक कहानी बता रहे थे और उस कहानी में बता रहे थे कि चिंता और Stress वो लोग लेते हैं जिनके, जिनको ऊपर वाले के ऊपर विश्वास नहीं होता। क्योंकि दुनिया में जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, जितने भी चीज़ें हैं, ऊपर वाले ने बनाई है। अगर आप अपना काम करते जाओ और बाकी सब चीज़ें जो रिजल्ट हैं वो ऊपर वाले पे छोड़ दो, तो आपको Stress नहीं लेना पड़ेगा और आप Stress नहीं ले पाओगे। लेकिन हम लोग सब चीज़ अपने आप पर सॉल्व करना चाहते हैं, हम लोग सब चीज़ खुद ही सॉल्व करना चाहते हैं। ऐसा नहीं हो सकता। आप अपने काम पे ध्यान दीजिए, बाकी काम ऊपर वाले पे छोड़ दीजिए, क्योंकि प्रॉब्लम वही देने वाला है और प्रॉब्लम को वही सॉल्व भी करेगा। तो नंबर दूसरा, Poor Health habits, मतलब सेहत के प्रति गंदी आदतें। आजकल जितने भी नौजवान हैं, जितने भी बच्चे हैं, बूढ़े हैं, सभी लोग हेल्थ के प्रति ज़्यादातर कॉन्शियस नहीं है। वो लोग कहीं से भी कुछ भी खा रहे हैं, गलत खाना खा रहे हैं और ऐसे करते करते उनको अभी पता नहीं चल रहा है। उनको आप अगर बताओगे भी तो उनको पता नहीं चलेगा कि अभी क्या हो रहा है। अभी कहेगा वो कुछ नहीं होता है, खाने दो, ऐसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बट धीरे धीरे वो हैबिट्स, वो बुरी आदतें कंपाउंड होने के बाद असर दिखाती है और बाद में एक बार इफेक्ट करती है और इतनी बुरे तरह से इफेक्ट करती है कि इंसान बिस्तर पे आ जाता है, छः छः महीना बिस्तर पे रह जाता है, एक एक साल भर बिस्तर पे रहना पड़ता है उसको। तो सेहत के बारे में सबसे अच्छा फ्रेज जो मैंने पढ़ा है कि अपने सेहत पर आप आज से ही ध्यान देना शुरू करो। अगर आप अपने सेहत पर ध्यान नहीं दोगे तो एक दिन मजबूरी में आपको ध्यान देना ही पड़ेगा। तो इसलिए अपने सेहत पर आप आज से ही ध्यान देना शुरू करिए, बिकॉज सेहत है तो दुनिया है। अगर आपके पास सेहत नहीं है, आपके पास खूब विल है, स्किल है, आप कुछ नहीं कर सकते। जिम रॉन कहते हैं कि sometimes the spirit is strong but the body is weak. मतलब किसी वक्त आपका स्पिरिट, आपका विल बहुत ज़्यादा मजबूत होता है, बट आपकी बॉडी कमज़ोर होती है। अगर फिर बॉडी कमज़ोर होती है तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। You know think about it. अगर आपके पास दुनिया की सारी दौलतें हैं, सारे ऐशो आराम हैं, अगर आपकी बॉडी उस लायक नहीं है कि उस ऐशो आराम को एंजॉय कर सके, उसका मज़ा ले सके, तो फिर वो बॉडी किस काम की, वो सेहत किस काम की और वो ऐशो आराम किस काम का। तो अपने बॉडी के प्रति सचेत रहिए और अपने बॉडी के प्रति काम करना शुरू करिए। और नंबर तीसरा, negative self talk. You know आजकल negative self talk लोगों की एक बीमारी बन गई है। लोग अक्सर negative self talk करके अपने आप को बर्बाद कर रहे हैं, अपने आप को कमज़ोर कर रहे हैं। फ़र्ज़ कीजिए आपने एक गोल बनाया, एक लक्ष्य बनाया, किसी ने उस गोल को पा लिया और आप सोचते हैं कि अरे उसने कर लिया, वो तो ज़्यादा इंटेलिजेंट है, वो कर लेगा, मैं नहीं कर पाऊँगा, मेरे अंदर ऐसा कुछ नहीं है। You know जब आप ऐसे नेगेटिव बातें करते हो तो आप अपने आप को कमज़ोर कर रहे हो, अपने हार्ट को कमज़ोर कर रहे हो, अपने मेंटल हेल्थ को कमज़ोर कर रहे हो, अपने बॉडी को कमज़ोर कर रहे हो। नेगेटिविटी एक बहुत ही ख़राब चीज़ है, अगर आपके अंदर आ गई तो आपको बर्बाद करके छोड़ देती है। तो आप नेगेटिविटी से छुटकारा कैसे पा सकते हो? आप सबसे पहले पॉजिटिव लोगों के बीच में जाना शुरू करो और पॉजिटिव वीडियो देखना शुरू करो। जितनी भी आप सोशल मीडिया पर नेगेटिव चीज़ें देखते हो उन सब चीज़ों को अवॉइड करो आप, तभी आप एक पॉजिटिव इंसान बन पाओगे और पॉजिटिव सोच पाओगे। और जिस दिन आपकी सोच पॉजिटिव हो गई तो फिर आप लाइफ में बहुत आगे जा सकते हो। और नंबर चौथा, lack of purpose, lack of goal. आजकल दुनिया में लोग, सारे लोग भटकते मिलते हैं। सारे लोगों के पास अगर आप उनसे पूछोगे कि क्या कर रहे हो, वो कुछ नहीं, ज़िंदगी चल रहा है यूं ही, बस ज़िंदगी चला रहा है, हम चल रहे हैं। You know ऐसा कब तक चलेगा? आपको अपना एक गोल बनाना पड़ेगा, एक लक्ष्य बनाना पड़ेगा, क्योंकि आपको गोल बनाने से, लक्ष्य बनाने से एक सेंस ऑफ डायरेक्शन मिलता है, सेंस ऑफ पर्पस मिलता है। आपको एक रास्ता मिले, आप उस रास्ते पे जाते हो। अर्ल नाइटिंगेल कहते हैं कि एक जहाज़ के पास कोई डेस्टिनेशन है तो 10 में से अगर कितनी भी तूफान आए, कितनी भी कुछ आए, तो 10 में से 9 बार वो अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचेगा ही पहुंचेगा। बट अगर एक जहाज़ के पास कोई रास्ता ही नहीं है, कोई डेस्टिनेशन नहीं है, कोई मंजिल नहीं है, तो अपने रास्ते पर कहाँ से पहुंचेगा, अपने डेस्टिनेशन पर कैसे पहुंचेगा? वो भटकता रहेगा पूरे समुद्र में और कहीं खो जाएगा। उसी तरह आजकल का इंसान हो गया है। आपको एक गोल बनाना पड़ेगा, एक लक्ष्य बनाना पड़ेगा, ताकि आप ज़िंदगी भर भटके नहीं।
और एक रास्ते पे चलें, एक डायरेक्शन पे चलें। क्योंकि अगर आप गोल बनाते हो तो गोल आपको जीने का एक मकसद देते हैं, एक नज़रिया देते हैं। और पांचवी जो बुरी हैबिट जो आपकी ज़िंदगी को बर्बाद कर रही है वो है अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन, जो सबसे बुरी चीज़ है। आजकल के नौजवान, आजकल के मिलेनियल्स, आजकल के टीनेजर्स बहुत ज़्यादा लाइफ से अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखते हैं। You know expect expectation रखना कोई बुरी बात नहीं है, गोल्स रखना कोई बुरी बात नहीं है, बड़ा सोचना कोई बुरी बात नहीं है, बट उन सब चीज़ों को पाने के लिए अगर आप मेहनत नहीं करोगे, काम नहीं करोगे, तो फिर आपको कैसे मिलेगा? लोग अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन तो रखते हैं बट उसके प्रति काम नहीं करना चाहते। मैंने रिसेंटली वीडियो में बताया भी है कि दुनिया में हर चीज़ की एक कीमत होती है, हर चीज़ की एक प्राइस होती है। अगर आप उसकी कीमत और प्राइस पे नहीं करोगे तो आपको वो चीज़ें नहीं मिलेगी। बट आजकल के लोग प्राइस तो पे करने को तैयार नहीं होते और सिर्फ एक्सपेक्टेशन ही रखते हैं अपनी लाइफ से कि काश मुझे वो मिल जाता, काश मेरा बंगला होता, मेरी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ होती, मेरा बड़ा घर होता। बट अगर आपको वो चीज़ चाहिए, अगर आप रियल वैल्यू मैन हो तो आप उन चीज़ों के पीछे काम करोगे, मेहनत करोगे, तब आपको वो चीज़ें मिलेंगी। तो that's all from my side दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये वीडियो उन लोगों के साथ शेयर कीजिए जिनके अंदर ये पांच चीज़ें पाई जाती है, क्योंकि ये चीज़ें कहीं ना कहीं इंसान को बर्बाद कर देती है, खोखला कर देती है। और मेरे इस जर्नी को सपोर्ट करने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसे वीडियोस मिलते रहते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.